हेलो गाइज मैं गोर अकुमा प्रिजबती आप सभी का स्वावत करता हूं आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल एस बीडी के चैस के लंगे जैसा कि आप सभी जानते हैं यह हमारी ग्यूकॉयानो गेमस की सीरीज चल रही है जिसमें यह तीसरा गेम है इससे पहले मैं दो गेमस आपको और समझा चुका हूँ, ग्यू को प्यानो वेजड है जो की, अनिमलब की ग्यू को प्यानो वेरियेशन पर जितने भी गेम प्ले किये जा सकते हैं, खेले जा सकते हैं, ओपनिंग ट्रैप्स जो होते हैं, कैसे लगते हैं, कैसे कवर किये जाते हैं, कैसे डिफेंस किया तो कूब किया और सइसे से एकड़न से के सब्सक्राइब तो और करेंगे तो यृski यहां बीडियो को कि चले जाते नाप मोटिवेट किया दो हमत्रीड से हों को अच्छे से और समझाएंगे ठीक है दोस्तो तो इसी के साथ वीडियो श्टार्ट करते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिएगा और सेयर भी कीजिए ज्याद से ज्यादा दोस्तों को अपने तो ठीक इसी के साथ श्टार्ट करते हैं देखिए तो ग्यूक्व पैन एफट वाले पॉन पर अटेक करता है और सेम इसी में इसी वारियेशन में आता है विशप शी फाइव यह भी क्या करता है वाइट के एफट वाले पॉन पर अटेक करता है यह डिफेंस ग्यूक्व पैनो वैरियेशन क्या लाता है ठीक है अब भी आगे चलते हैं देखते हैं क्या होता है गेम में नाइट सी सिक्स उसके बाद विशप शी फोर विशप शी फाइव एंड सी थ्री सी थ्री में क्या करेगा आपके ब्लैक विशप पर अटेक लगाएगा जो की सी फाइब पर रखा हुआ है उसे आपको इधर उदर चलने की जगे अगर आपने विशप को ना अटाने की जगे अगर आपने क्या किया पॉन को कैप्चर किया तो आपके हां से सेंटर चला जाएगा सेंटर होगे उसके लिए बहुत अच्छा होगा ध्यान रखिएगा क्या होगा उसके लिए बहुत अच्छा होगा तो सेंटर बहुत जरूरी है आपके लिए तो सेंटर नहीं खोना है इसी वजए से ठीक है और वाइट का सी फूर चलने का प्लान ही है कि सेंटर को अपने कबजे म प्लान किया है कि जो ब्लैक का वो जो वाइट का यह बिदावट सपोर्ट है क्या है इसलिए नाइट ने एफ-3 से ए-4 पर अटेक किया है जिससे कि यह दी-4 वाले एक पौन को मारा जा सके जो की center का है क्या है से इस πα şeyon अगर नाइट ने लोक यह दो वाले नाइट था वाले-4 वाले पौन को मारा थान से एफ-çao जाएगा देखते आके कैसे e5 d cross e5 ठीक अगर अब यहां पर नाइट ने capture करता है नाइट क्या करता है capture करता है e4 वाले पॉन को तो नाइट captures e4 वाले पॉन then queen d5 queen d5 से क्या है कि f7 पर attack आया double attack सबके support से checkmate हो रही है queen checkmate कर रही है और अगर checkmate बचते हैं तो हम knight को capture कर लेंगे क्या कर लेंगे knight को capture कर लेंगे queen से तो यह double attack में knight अपनी चली जाती है mate बचाने के चक्कर में knight को sacrifice देना पड़ता है वो भी sacrifice किसी काम का नहीं होता है free में चला जाता है knight तो देखते हैं अब next game पे जाते हैं देखते हैं क्या होता है अभी इस position में क्या है कि bishop ना चलके e cross d4 कर लेता अगर black क्या कर लेता e cross d4 तो क्या होता देखते हैं e cross d4 c cross d4 bishop पे attack आया bishop v4 check check दी bishop के द्वारा check दी गए bishop v4 अगर bishop v4 check ना देके क्या bishop v4 check ना देके और कोई move चली जाती तो क्या होता वो देखते हैं तो white अगर white black बचता है क्या करता है black bishop को v6 पे ले जाता है bishop b6 तो अब game में क्या होता है देखते हैं इसमें white easily win करेगा कैसे करेगा क्योंकि bishop का 26 जाना भी blender है ठीक है तो देखो क्या blender है डी 5 नाइट पे attack अगर नाइट इदर दर कहीं भी जाता है तो मारा जाएगा क्या अगर नाइट v8 के अलावा कहीं भी जाता है तो वह blender हो जाएगी मिलब मारा जाएगा तो क्या चलता है नाइट v8 जाता है नाइट v8 गया आगे भी हम variation और देखेंगे जिससे आपकी सारी confusion दूर हो सके अभी हम इस variation को कर रहे हैं तो इस variation पर धान दीजिए तो नाइट v8 देन e5 e5 से दूसरे नाइट पे भी attack किया अगर नाइट को h5 पे ले जाते हैं क्या h5 पर ले जाते हैं तो यह wrong move होगी क्योंकि जब भी यह knight अटेगा यहां से कौनसा वाला f3 वाला knight जब भी अटेगा तो queen का attack पहुंचेगा सीधा और वो मारा जाएगा ठीक इस वज़े से इस वैसे इस knight को भी अपने वापस घर वाले square पर ले जाना परेगा कि अनिमल लब knight g8 पर पहुंचेगा तो g8 पर पहुंचेगा जैन कैसल किया king को सेफ किया क्योंकि एक move है अभी देने के लिए फाल्तु चलने के लिए तो king को सेफ कर लिया क्या होता है नाइट को फिर से खिलाया क्योंकि इन्हें भी अपने king को सेफ करना है क्या करना है क्या करना है क्योंकि अभी king unsafe है खुले में है तो इन्होंने knight को वाहर निकाला e7 से तुरंती d6 d6 से क्या है knight के उपर attack ठीक d6 d6 से अगर आपने c cross c pawn से मार दिया d6 वाले pawn को तो variation अलग जाएगा उसका हम अलग से discussion करेंगे अभी क्या है अभी इन्होंने knight बचा क्योंकि अगर मारा तो अगर मारते हैं तो e cross d6 हो जाएगा e cross d6 के बाद queen को अटाएगे तो queen queen से attack लगें सारे attack एकदम से वहां पहुंचाएंगे position बहुत सारी खुली होगी इस game पे हम आगे discuss करेंगे जब आगे दूसरी सीरीज कराएंगे आपको मनलब की चौथा game कराएंगे अभी knight को बचते हैं वह वाला variation देखते हैं तो knight को बच्छा g6 पर knight अभी देखिए अगर knight को पहले ही यहां बचली होते ना h5 वाले square तो अभी attack पढ़ता किस पर पढ़ता नाइट पर पढ़ता क्यों पढ़ता क्यों ब्लैक ने जो g5 वाला knight पहुंचाया है वह बिसब की सायता से f7 वाले square पर attack कर रहा है अच्छा खासा अगर आप knight बचा अब आगया होगा समझ में तो attack आया क्या कर रहा है इन्होंने castling की attack को बचा लेकिन अब यहां पे देखिए queen h5 queen h5 से क्या है कि h7 पे checkmate हो रही है क्या हो रही है h7 पे checkmate हो रही है तो h6 h6 से checkmate वची लेकिन f7 वाला जो pawn है वो pin है इसलिए queen cross g6 g6 पे knight जो था उसे capture कर लिया अभी अभी next क्योंकि mate हो रही है अभी भी तो mate के लिए क्या करना knight की साहिता से mate हो रही है h7 वाले square तो h cross g5 h cross g5 हुआ then mate रुकी bishop cross g5 bishop cross g5 क्या हुआ अब फिर से bishop का plan है queen पे attack कर रहा है और plus queen को बचाना पड़ेगा और यह जो है f6 वाले square पर जाके बैठ जाएगा और g7 वाले पर mate होगी फिर ठीक तो queen को बचा f6 bishop f6 बैठा f6 से bishop ने कहां अटेक किया g7 पर अटेक किया है तो क्या करते है knight c3 knight c3 से check को बचते हैं अभी भी जो black के knight f3 वाले knight का attack है वो हमारे e5 वाले pawn पर है द्यान रखेगा e4 वाले pawn पर है उसका attack ठीक अभी क्या होता game में cashling की cashling करने का समय राजा को save करना बहुत जरूरी इसलिए cashling की black ने check e5 क्या करते है डी 5 डी 5 से आपके knight पर अटक किया knight पर अठेक गया e7 ancient e7 पर the next फिर से e5 e5 से दूसरे वाले boys knight पर अटेक है तो दूसरे वाले knight का अगया e4 पर आगया ऄर दूसरे वालाüne when будем Q3, E4 पर आगया Knight QC2 QC2 से क्या है अब QC2 इतेखिए कि directly S7 वाले Pawn्ट पर Attack कर रहा है किस पर S7 वाले Pawn्ट पर Attack कर रहा है Q7 नाइट पर नहीं कर रहा है ये individually S7 वाले Pawn्ट पर Attack कर रहा है देहां रखेए अब कैसे फायदा उठाथा S7 को देखते है QC5 जब पहुंचती है तो अब देखिए यह बिस सब इसका डाइगोनल ओपन हो गया और इसकी डाइगोनल की छमता कहा तक है H7 स्क्वेर तक है तो देहां रखिए गई है अब यहां पर क्या चला देखिए Knight को आगे ले गई Knight को कहा ले गई H7 वाले स्क्वेर पर अटेक कर रहा Knight गया G5 G5 से H7 वाले स्क्वेर पर अटेक है Queen का भी H7 वाले स्क्वेर पर अटेक है H7 वाले पर क्या है कि यह Mating Threat बन रही है यहां पर तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा Black को Knight को बीच मिलाना पड़ा किसे Knight को तो Knight G6 पे आ गया अब अटेक नहीं हो पा रहा है Then इस Knight को अटाने के लिए White की तरफ से H4 वाली मूव चली गई जिससे कि आगे H5 होगा और Knight की उपर अटेक तो Knight को अठाना पड़ेगा नहीं तो Knight फ्री में पिट जाएगा तो उसके बदले में यह चलते हैं H6 H6 से क्या है कि जो Knight के दम पे Queen जो है वो अटेक करने आ रही है उसी Knight को अटाने की planning इनकी हो गई D6 D6 से क्या है विसप का डाइगोनल ओपन किया D6 स्क्वेर ने क्या किया विसप का डाइगोनल ओपन किया विसप का डाइगोनल जब D6 स्क्वेर ने ओपन किया तो आगे देखते क्या होता है क्योंकि इससे F7 वाले पॉन पर अटेक है और F7 वाला पॉन बीग पॉन है मतलब कि उस पर अटेक है पिन पॉन है वो मूव नहीं कर सकता है देखते आगे गेम में और दियक्त क्या चलता है वाइट ब्लैक ने कैप्चर किया ना यह कर तो तो पिर यह डी व्यक्रण के खेगी और द्वाइट को बनाया किया है एच 7 वालित स्वीट को द्वारा से बनाया मेंट करने के लिए अब इन्होंने रुक को मूफ किया अपने किंग के लिए जगे बनाई अगर चैक आए तो किंग को मूफ किया जा सके इसलिए दिए क्योंकि जो इनका एफ सेवन वाला पॉन है वो तो अल्रेड़ी पिन है उस सवा थो कुछ होना ये नहीं नहीं तो इसकी जो क् SERदार नहीं होगी जैसे कि रुक क्रॉस मार के रुक से E5 बाले पॉन को मार के चेक किंख को हमें जहां बचना है वो केवल एक ही safe जगह है किंख F1 पे अगर हम कहीं दूसरी जगह बचते हैं किंख को तो हमारा जैसे कि D2 पे जाते हैं किम को बचने के लिए तो किंग को डी टू पजाएंगे तो क्वीन क्रोस जी फाइब चेक एंड देन क्वीन से क्वीन एक्सचेंज करनी पड़ेगी और थ्रेट सारे की यह कराए पर पानी फिर जाएगा मतलब कि जो अब तक थ्रेट से बनाई जितना दिमाग चलाया उस सार कि पर पानी फ्रेज आएगा इसलिए किंक को एफ वन पर आए uz खकर लेक्स्राणानों को निए कि आप बंठ कर सके लेकिन इनके पास मौकाई ही नहीं है वाइट की तरफ से अब कुछ स्बलों में ही तोdır को गेम की समापती हो जाती है ब्लैक के तो ये गुई को प्यानों की एक तीसरा गेम वेरियेशन था जो मैंने आपको समझाया बहुत अच्छे से अगर आपको कोई वी डाउट हो जो आपके समझ ना आया हो तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं कि सर वहां से समझ में नहीं आया है तो मैं आपको दूसरी वीडियो में वहां से बता के अपलोड कर दूंगा ठीक है या फिर इसी गेम को एक बार और अच्छे से समझाने का प्रयास करूंगा आपको करना गया है अगर आपको गेम पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइ तो बिल्कुल से आप टेंसन फिरी हो के पढ़िए क्योंकि यह बहुत ही बेस्ट गेम है ग्रीको प्यानों के ओपनिंग ट्रैप्स भी ने समझ लीजे आप एक तरीके से इनसे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहता हूं थैंक क्यों है